तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Q&A मतलब कि Question and Answer पहले बार Q&A करने जा रहा हूं और आप लोगों ने बहुत सारे सवाल पुछे थे एक महिने में मेरे वीडियो में बहुत सारे सवाल और सुझाव आए हैं और मैं जिसका जरूरी समझ रहा हूं Question का Answer देने का मैं वो सब Question को Pick कर लिया हूं और आपके सुझाव जीतने भी आये थे वो Awesome थे और मैं Implement करने का कोसिस करूँगा आपने वीडियो में और आप देख सकते हैं सेटप जो है लगबग रेडी है अलमोस्ट रेडी है थोड़ा थोड़ा काम बचा हुआ मैं खुद से कर रहा हूं और उमीद है आप लोगों को ये वीडियो काफी पसंद आएगी अच्छा लगे तो लाइक जरू किजिएगा चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए तो चलिए गाइस वीडियो को सुरू करते हैं तो गाइस सबसे पहला सवाल जो है विसाल खितरपाल जी पुछते हैं कि सर अन्बॉक्सिंग करने के बाद वस्ट प्रोडेट का आप क्या करते हैं तो विसाल खितरपाल जी आपको पता नहीं होगा साइद मेरा एक स्वाफ है जिसमें हम लोग मुबाइल फोन और उसके एससरीज बेचते हैं तो हम लोग के पास ऐसा बहुत सारा अप्सेंस रहता है अगर हम लोग खोल भी देते हैं उसका सील को तो मैं अन्बॉक्सिंग और रिब्यू कर लेने के बाद उसको बड़ेश देता हूँ ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है हम लोग यूज नहीं करते हैं उसको सिर्फ अन्बॉक्सिंग के लिए इस्तमाल करते हैं और यहाँ पर चुकी विलेज एरिया का मेरा स्वाप है तो कस्टमर्स उतना माइन नहीं करते हैं कोई ऐसा प्रॉब्लम्स नहीं होता है अगर हम लो स्टॉक में घर में तो मैं इस सब को जो है अपने सेट अप में लगा देता हूं तो अच्छा लगता है थोड़ा साथ फ्री म्यूजिक चैनल से पुछते हैं कि मेरे पास दो अलग-अलग बिजनस एकाउंट है तो क्या मैं अलग-अलग QR कोड बना सकता हूं एक पेटियम बिजनस एकाउंट से दोनों का अलग-अलग बैंक अकाउंट है और जिसका आप QR code एक ही generate कर सकते हैं अगर आपको अलग-अलग bank account के लिए अलग-अलग QR code चाहिए तो आप Bheem जैसे applications का इस्तमाल कर सकते हैं या तो आप अपने bank का ही applications को इस्तमाल करें और आपको अलग-अलग QR code मिल जाएंगे दर्सन रोहिद जी पुछते हैं कि what happens if we cut red wire तो guys मैं आपको बता देता हो Jebronics Jeb Pleasant का headphone मेंने unboxing किया था और उसमें ये लिख रहे हैं कि अगर मैं red wire को cut कर दूँ तो क्या होगा तो guys obviously बात है अगर आप उसका connection को card देते हैं तो ये headphone जो ये पहले pay कर दें फिर auto debit तो नहीं होगा ना ये Samsung Finance Plus की regarding पूछ रहे हैं तो मैं आपको बता देता है कुछ rules change हो चुके हैं मुस्कान राठोर जी अगर आपका auto debit enable किया हुआ है तो आपको must है कि आप अपने bank account में sufficient balance रखें नहीं तो आपका fine भी लग सकता है अगर आप manually payment कर देते हैं पहले भी या तो बाद में भी तो आपका fine जो है वो लग जाएगा क्योंकि वो पहले initiate कर देते हैं bank को auto debit के लिए और वो bounce करता है तो आपको लगबग 355 रूपिय का bounce charge pay करना होगा तो आप fine देने से बचें और उमिद है मेरा यह जवाब आपको समझ में आ गया होगा अब guys next बात करते हैं सुभम कटकर जी का सवाल ले लेते हैं यह ringtone कौन सा है बाई मैंने rdbs9 wireless bluetooth speaker का unboxing किया था और मैंने उसमें एक गाना प्ले किया था और वही गाना के बारे में पूछ रहे हैं तो मैं आपको बता जाता हूँ कि यह वारियो जो है ncs music के तरफ से था और ncs music में काफी अच्छा अच्छा music सबको मिल जाएगा अगर आप एक youtuber है तो इसके बारे में आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम लोग जो background music से बगरा यूज करते हैं तो ncs music से ही हम लोग music को लेकर इसमें इस्तमाल करते हैं तो यह वारियो का है काफी अच्छा है मैं आपने बहुत सारे blogs में या तो बहुत सारे वीडियो में ऐसे general वीडियो में भी इसका इस्तमाल करता हूँ आप गैस नेक्स्ट बात करते हैं क्रिस्ना गहलोत के बारे में BSNL 4G सपोर्ट होगा क्या सर इसमें तो मैं आपको बता दू लावा A1 जो स्कीपेड मॉबाइल फोन के रिगार्डिंग ये पूछ रहे हैं तो गैस BSNL 4G SIM अगर 2G को प्रोवाइड करेगा फ्यूचर में अभी तो फिलाल वो कर ही रहा है क्योंकि 4G जो है हमारे जारकन में साइद अबिलेबन नहीं है और बहुत सारे जगा में अबिलेबन नहीं हुए होंगे तो अगर वो 2G प्रोवाइड करेंगे तो ये लावा A1 जोस कीपेड मॉबाइल फोन में भी काम करेगा जैसे कि Airtel अभी भी करता है Vodafone आइडिया भी करता है और अगर वो अपना 2G को ड्रॉप कर देते हैं और सीर्फ और सी 4G नेटवर्क पे ही वो काम करेंगे तो फिर आपके ये लावा के कीपेड फोन बेकार हो जाएगा और साइद बहुत सारे कीपेड फोन में वो भी एसनल 4G नहीं इस्तवाल होगा नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं टेक नेक्स्ट लेवल के कॉमेंट का तो मैं आपको पता दू टेक्निकल नेक्स्ट लेवल जी टेक नेक्स्ट लेवल जी मैं ओनेस्ट रिवीव करता हूँ और आज तक किसी भी ऐसे मेरे व्यूर्स को जो है मैं मिस गाइड नहीं किया और कोई भी प्रोडेक्ट जो अच्छा है मैं उसको अच्छा बोलो जो खराब है उसको मैं खराब ही बोलूँ तो उमीद है आपका सवाल का भी जवाम मिल गया होगा और आप समझ रहे होंगे नेक्ट सवाल ले लेते हैं डीजी टेक से तो गाइस ये बोल रहे है कि यूर चैनल इस वेरी गूड है बिन मेकिंग वीडियो लाइक दिस तो गाइस मैं एक इंबल पर्चेस करने जा रहा था आप लोग वीडियो को साहथ देखे होंगे वो वीडियो इन भाई साब को बहुत अच्छा लगा और ये बोलते हैं कि आप इसी तरह का वीडियो बनाया कीजे तो मैं आपको बता दू कि मैं जब अपने सेट अप पे व स्टार का ये पूछ रहा है कि वीवो वी 19 और वी 20 में से कौन सा अच्छा है तो मैं आपको बता दू भाई साब कि ये दोनों ही मोबाईल फोन अपने जगा में अच्छे हैं और इन दोनों ही मोबाईल फोन का प्रोसेसर और इंटरनल मेमोरी रैम वगरा सब कुछ से में सि को थोड़ा चेंज कर दिया गया है आप अगर वीवो वी 19 लेते हैं तो फ्रॉंट में आपको डूल कैमरा मिलता है जो की काफी अच्छा आउटपूट रिजल्ट देती है ये वीडियो जो है वीवो वी 19 से ही रिकॉर्ड हो रहा है और आप लोग मुझे कॉमेंट करके बत बैटरी जो है वी 20 से अच्छा बैकप्स देती है 1000 मिली एमपेरिस की बैटरी है वी 20 में और डिजाइन थोड़ा वी 20 का मुझे अच्छा लगा तो आप दोनों ही मोबाइल फोन में से किसी को पर्चेस कर सकते हैं दोनों का लगबग लग अल्मोस्ट इस्पेक्स से में ही ह और केमरा क्वालिटी भी मुझे काफी अच्छा लगता है अब गयाज नेक्स्ट बात करते हैं सुभम गोतम जी का कॉमेंट का और ये बोल रहे हैं कि सर मैंने आज ही पेटियम से अपने यमाई पेड कर दिया हूँ डियमाई फाइनेंस का और ये अपडेट नहीं हो रहा जब तक वो कैंसल नहीं होगा तो आपका ये मैनुवली पेडियमेंट जो है अपडेट नहीं होगा और आपके डियमाई फाइनेस के अप्लिकेशन में ये सो नहीं करेंगे तो गैस उमीद है कि सभी सवाल का जवाब आप लोग को सठीक मिल गया होगा और आगे भी आप ल थैंक यू धन्यवाद